नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको roop mantra neem face wash की पूरी जानकारी दूंगा कि इसे कैसे इस्तेमाल करना है, कितने दिन इस्तेमाल करना होता है, इसके फ़ायदे क्या होते हैं, इसके नुकसान क्या होते हैं। तो दोस्तों इन सभी बातों को आज इस विडियो में बताने वाला हूं मैं, तो आपने विडियो को पूरा देखना है। और अगर आपने मेरा चैनल Subscribe नहीं किया है और अगर आप नए हो मेरे चैनल पे तो प्लीज़ प्लीज़ Subscribe ज़रूर कर दीजिएगा, साथ में घंटे वाले निशान को ज़रूर दबाइएगा। दोस्तों roop mantra neem face wash आता है दिविसा कंपनी का और इसका एमआरपी है अड़तालीस रुपये। ये थोड़ी पुरानी पैकिंग है तो हो सकता है इसका रेट बढ़ गया हो। दोस्तों आपको पता ही होगा कि नीम हमारी स्किन के लिए कितनी यूज़फुल, कितनी बढ़िया काम करती है और बहुत ही बढ़िया। नीम के बहुत सारे फ़ायदे होते हैं और इसका जो फ़ायदा है फेस के लिए भी बहुत अच्छे तरीके से किया जाता है। तो रूप मंत्रा में जो नीम ही डाली गई है और जो कि फेस के लिए बहुत ही बढ़िया मानी जाती है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके उपयोग की। दोस्तों इसका उपयोग चेहरे पर कील, मुहासे, एक्ने, पिंपल और ऑयली स्किन, जिनके फेस पर ऑयल रहता है, तेल सा रहता है, चिपचिपी स्किन के लिए, उसके लिए भी बहुत बढ़िया है। और इसका उपयोग ब्लैक हेड्स वगैरह को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। और सन प्रोटेक्शन, यानी कि जो लोग ज़्यादातर धूप में रहते हैं, लड़के लड़कियां, तो उनके लिए भी ये बहुत बढ़िया काम करेगा। सन प्रोटेक्शन का भी काम करता है ये। और इसको मतलब जो चेहरे पर दाग धब्बे हैं उनके लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। तो ज़्यादातर इसका उपयोग एक्ने पिंपल को ठीक करने के लिए किया जाता है और चेहरे को साफ़ सुथरा रखने के लिए और जो छोटी-छोटी फुंसियाँ होती हैं चेहरे पर उनको ठीक करने के लिए भी किया जाता है और इसका रिज़ल्ट भी बहुत बढ़िया है। और दोस्तों इसे सुबह शाम लगाया जाता है, फेस पर धोया जाता है मतलब इस फेस वॉश से। और अगर हो सके तो साबुन का प्रयोग ना करें तो ही बढ़िया रहेगा। ज़्यादातर फेस वॉश का ही इस्तेमाल करना चाहिए जिससे कि स्किन डैमेज नहीं होती है और बढ़िया तरीके से ग्लो करती रहती है। अगर फेस वॉश आप इस्तेमाल करोगे ये नीम वाला रूप मंत्रा, तो फेस पर जो निखार और ग्लो रहेगा वो देखने लायक हो जाता है, रहता है। तो इसे दोस्तों इसका वैसे नुकसान तो कोई भी नहीं है, फिर भी अगर आपको इसको लगाने से जलन या फिर खुजली होती है तो इसे तुरंत बंद कर दीजिएगा और अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा। इसे रेगुलर यूज़ कीजिए, इसका कोई भी नुकसान नहीं होता है दोस्तों, बिल्कुल आयुर्वेदिक है और क्योंकि ये नीम का है तो वैसे ही बहुत फ़ायदा करता है। तो आपने इसे रेगुलर यूज़ करना है जिससे कि आपका फेस हमेशा हमेशा के लिए आ, अच्छा बना रहे, एक्ने पिंपल्स वगैरह ना हो चेहरे पर और दाग धब्बे भी ना हो और अच्छे से ये डस्ट डर्टी फेस को ठीक कर सके।
तो <clears throat> उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ में घंटी वाले निशान को जरूर दबाइएगा। धन्यवाद।